बहुत समय पहले की बात है, धरमपुर नाम का एक मशूर गाउं था, कोई भी आदमी उस गाउं में अपनी बेटी की शादी करने से डरता था, उस गाउं में एक दादी होती है जिनसे पूरा गाउं डरता है, क्योंकि वो वहां की मुख्या होती है, गाउं के लोग वही करते थे जो वो कहती थी, उनका एक राकेश नाम का पोता होता है, जिसकी शादी मालती नाम की एक लड़की से होती है, एक दिन मालती पडोस की बहुँं के साथ कुए से पानी भढ़ने जाती है, और तब ही अचानक उसे बच्चों के रोनी की आवाजे आने लगती है, अरे, य आवाज तो इसी कुए से आ रही है, पर ये कुए इस पत्थर से बंद क्यों कर रखा है, नहीं, हमें तो कोई आवाज नहीं आ रही, और इस कुए में पानी नहीं है, इसलिए से बंद कर दिया है, अब तुम चलो यहां से, ये तुम्हारा कोई वहम है बस, और कुछ नहीं नहीं मैं सच पोल रही हूं शांती भाबी शांती और सरिता मालती की एक नहीं सुनती और उसे जबरदस्ती वहां से ले जाती है मालती पानी भर कर घर वापस आ जाती है और इस बारे में अपनी दादी सास से पूछती है पर वो उसकी बात को नजर अंदास कर देती है उसके बाद वो राकेश से जाकर इस बारे में पूछती है तो वो भी उसकी बात का कोई जवाब नहीं देता अजीब बात है कोई भी मेरी बात का जवाबी नहीं दे रहा मालती अगले दिन फिर से पानी भरने जाती है पर इस बार वो अकेले जाती है कल तो शांती भावी और सरिता भावी ने मुझे उस कुए के पालसी नहीं जाने दिया क्यों ना मैं आज जा कर देखू मालती अकेले ही कुए के पालस चली जाती है और फिर से उसे बच्चों के रोने की आवाजे आती है मालती कुए के और करीब जाती है और कान लगा कर ध्यान से सुनने लगती है मैं हूना, मैं तुमें बचा लूँगी बच्चो तुम चिंता मत करो मैं अभी इस कुए के उपर से पथर हटाती हूँ माल्ती अपनी पूरी जान लगा देती है और जैसे तैसी करके एक कुए के उपर से उस भारी पत्थर को खिसका देती है पत्थर के हटते ही उसमें से बहुत सारे भूतिया बच्चे बाहर निकलाते हैं और माल्ती के चारों तरफ हवा में उड़ने लगते हैं ही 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 हम आजाद हो गए आखिर हम इस मौत की कुईये से बाहर आ ही गए अब हम उस बूरी औरत से अपनी मौत का बदला लेंगे अब हम सब को चुलट पलट कर देंगे अब हमारा कोई भी कुछ बिगार नहीं पाएगा मालती इतने सारे भूतिया बच्चों को देख कर हक्की बक्की रह जाती है और कुछी पल में बेहोश हो जाती है कुछ देर बाद जब उसे होश आता है तो वो खुद को अपने कमरे में बिस्तर पर लेटा हुआ पाती है और उसके सामने एक दाई मा और दादी खड़ी होती ह राकेश वो भूत नहीं वो भूत पच्चे तुम शान्त हो जाओ मालती और मेरी बात थ्यान से सुनो तुम्हें अब टेंचन बिलकुल भी नहीं लेनी वरना तुम्हारी सेहत पर बुरा असर होगा ऐसा क्या हुए मुझे कुछ खबराने की बात नहीं है तुम मा बनने वा ये तो बहुत ही खुशी की बात है अब अपना और अपने बच्चे का खुब बच्चे से ध्यान रखियो आखिर मेरा पोता आने वाला है पोती भी तो हो सकती है दादी मैने बोला ना पोता होगा तो बस पोता होगा और अब तु इस घर से बाहर नहीं जाएगी जब तक बच्चा नहीं हो जाता, तू इस घर के बाहर कदम भी नहीं रखेगी। उस दिन राकेश काम पर नहीं जाता, इसलिए मालती पूरा दिन उसके साथ ही बिताती है। रात को जब मालती सोने के लिए बिस्तर पर लेटती है, तो उसे नीन नहीं आती। इसलिए वो खिड़की पर जाकर खड़ी हो जाती है, और तभी उसे कुछ बच्चों के हसने की आवाजे आती है। तुझे बच्चाने हमें सब पता है कि तू भी माँ बनने वाली है, अब तो हमें तेरे बच्चे के आने का इंतजार है, जैसे ही वो इस दुनिया में आएगी, हम उसे अपने साथ ले जाएंगे। ऐसा क्यू कर रहे हो तुम मेरे साथ, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। अब तो हमें मौका मिला है अपनी मौत का बदला लेने का। तुम ऐसे क्यू बोल रहे हो, प्लीज मेरे साथ ऐसा मत करो, मेरा बच्चह मेरे लिए सब कुछ है। पर उसे आखिरकार हम बच्चों में शामिल तो होना ही पड़ेगा, तुम उसे हमसे कभी नहीं बच्चा पाओगी। मालती जोर से चिलाती है और उसकी आवाज सुनकर राकेश की आँख खुल जाती है और वो भूतिया बच्चे भी वहां से गायब हो जाते हैं। क्या हुआ मालती, तुम चिला ही क्यों? वो भूतिया बच्चे यहां आए थे राकेश, वो कितने डरावने थे और वो मुझे बोल रहे थे कि वो मेरे बच्चे को अपने साथ ले जाएंगे, मैं उनको अपना बच्चा नहीं दोंगी। कुछ नहीं होगा हमारे बच्चे को मालती, तुम बिलकुल चिंता मत करो, मैं आज ही दादी से कहकर पंडित से तुम्हें जाड़ा लगवाता हूँ, फिर देखना, सब ठीक हो जाएगा। सच में? फिर वो मेरे बच्चे को नहीं ले जाएंगे ना? नहीं मालती नहीं, चलो अब चुपचात सो जाओ, राकेश और मालती सो जाते हैं, अगली सुपर राकेश अपनी दादी के पास जाता है और उनको सारी बात बताता है, दादी मालती बहुत परेशान है और उपर से वो भूतिया बच्चे जो उसे बार बार दिखते हैं, द इस गाओं के नियम सब के लिए एक जैसे है, चाहे वो मेरा पोता ही क्यों न हो, और हाँ, और तु ये उल्टी बात सोची क्यों रहा है, ऐसे सोच की वो नौबत ही न आए, जी दादी, राखीश वहां से उदास होकर काम पर चला जाता है, मालती घर में अकेली बैठी, इधर उदर की बाते सोच सोच कर परिशान होती रहती है, उसे बार बार वही भूतिया बच्चे दिखते थे, वो सब को इसके बारे में बताती थी, पर पता नहीं क्यों, कोई इस बात पर ठीक से जवाब नहीं देता था, उसे अकसर वो बच्चे दिखते थे, जो उससे हमेशा उसके बच्चे को ले जाने की बात करते थे, ऐसे ही नौ महीने बीच जाते हैं और मालती की तब्यद बिगरने लगती है, घर में सब बाहर गए होते हैं, मालती जल्दी से शांती और सरिता भावी को बुला कर लाती है, मालती एक बेटी को जन्म देती है, मालती की खुशी का ठीकाना ही नहीं होता पर शांती और सरीता के चेहरे उत्रे हुए होते हैं रात को जब मालती अपने बच्चों को खिला रही होती है तो वही भूतिया बच्चे मालती के कमरे में आ जाते हैं और उससे उसका एक बच्चा मांगने लगते हैं नहीं दूंगी मैं मेरा बच्चा जाओ यहां से बच्चा तो तुमको देना ही पड़ेगा आज हमें भी मौका मिला है बुडिया से अपनी मौत का बदला लेने का एक को वो मार देगी और एक को हम आगर तुम मेरी दादी सास को ऐसे क्यों बोल रहे हो वो तो इतनी अच्छी है चल दी तुम्हें पता चल जाएगा तुम्हारी दादी सास का सच कौन सा सच? तुम्हें दादी का कौन सा सच पता है? उनकी वज़ा से आज हमारी ये हालत है उन्होंने हमें मार डाला ये क्या बखवास है? वो बहुत अच्छी है अच्छी है? तो तुम्हें किसी ने क्यों उस कुएं के बारे में सच नहीं बताया? क्यों चुपाया तुमसे? रहा होगा कोई कारण नहीं, उन्होंने ही हमें मरवाया है जब भी इस काउं में किसी की लड़की होती है तो उसको उस मौत के कुएं में फेक दिया जाता है और उसे मार दिया जाता है क्योंकि वो लड़की है, बस इसलिए और जब लड़का होता है, तो खूब जश्न मनाया जाता है और ये सब किस के कारण शुरू हुआ, पता है तुम्हारी दादी सास नहीं, ये सब जूट है अगर ये बात सच हुई, तो मैं इनको खुद सबक सिखाऊंगी, अगर मेरी दादी सास ने ये सब किया है, तो अच्छा नहीं होगा, हमें तुम पर यकीन नहीं अखिर मेरी भी तो एक बेटी हुई है मेरे दोनों बच्चे मेरे लिए बराबर है, मैं एक को कैसे मरने दे सकती हूँ, मेरा यकीन करो मैं ये सब रोक करोंगी, और आखे से इस गाउं में किसी बच्ची को मारा नहीं जाएगा, ठीक है, हम तुमें एक मौका देते हैं, इतना कहकर सब भूतिया बच्चे वहां से गायब हो सुबह होते ही, जैसे ही सब लोग घर आते हैं, मालती के बच्चों को देख कर बहुत खुश होते हैं पर दादी दोनों में से लड़की को उठा कर कुए में फेकने जाती है तो वहां पहले से ही मालती के पापा पुलिस वर्दी में दूसरे पुलिस वालों आपके खिलाफ ना कोई सबूत था और ना कोई आपके डर से आपके खिलाफ गवा ही देता था आज यहां सबूत भी है और मैं खुद गवा हूँ पापा यही है वो कुवा जिसमें इस गाउं की बच्चियों को फेका जाता है मालती के पापा अपने साथ लाई कुछ लोगों को कोई में भेजते हैं तो वहाँ उन्हें चोटी चोटी बच्चियों की लाशे ही लाशे मिलती है सारी लाशों को बाहर निकाला जाता है तब ही वहाँ सारे भूतिया बच्चे भी आकर हवा में इधर से उधर उड़ने लगते हैं इसने हमें मारा है, ये हमारी कातिल है सब लोग ये द्रिश्य देख कर हैरान रह जाते है देखो, आपने कितनी बच्चियों की जान ली है मालती के पापा मालती की दादी सास को पकड़ कर ले जाते हैं और उसके बाद कभी किसी लड़की की हत्या नहीं की जाती